नमस्कार प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम CLASS 6 की HAPPINESS STORY 20 पढ़ने वाले हैं, जिसका शीर्षक है कहानी एक बीज की। एक कंपनी के मालिक आलोक सर ने अपनी कंपनी के लिए अगले मालिक को चुनने के लिए एक अलग तरीके से फैसला किया। उन्होंने कंपनी में काम कर रहे युवकों और युवतियों को अपने कमरे में बुलाया। कुछ विशेष बीजों को देते हुए उनसे कहा, जाओ और इन बीजों को गमले में लगाओ। एक साल बाद मैं तुम्हारे पौधों को देखूंगा और उसके आधार पर कंपनी का नया मालिक चुनूंगा। युवाओं में स्नेहा नाम की एक लड़की थी। सबकी तरह उसने भी अपने घर जाकर एक गमला लिया और उसमें वह बीज बो दिए। रोज़ वह उस गमले में पानी देती, लेकिन बीजों से पौधे नहीं निकले। ऑफिस में उसके दोस्त अपने बढ़ते पौधों के बारे में बात करते तो वह उदास हो जाती। स्नेहा के पास तो केवल मिट्टी भरा गमला था जिसमें पौधा नहीं उग पाया था। जब आलोक सर को पौधा दिखाने का दिन आया तो स्नेहा भयभीत मन से वहां पहुंची। सभी युवाओं के पास उनके गमलों में शानदार पौधे थे। जब आलोक सर ने स्नेहा का पौधा देखा तो उसे सामने बुलाया और सबको संबोधित करते हुए कहा, अपने नए मालिक से मिलो। इसमें वह साहस और निष्ठा है जो एक कंपनी के मालिक बनने के लिए ज़रूरी है। मैंने तो आप सबको उबले हुए बीज दिए थे जो उग ही नहीं सकते थे। स्नेहा ने अपना खाली गमला लाकर साहस और निष्ठा का परिचय दिया है। मेरे बाद इस कंपनी की मालिक स्नेहा होगी। बच्चों, अब इस कहानी से संबंधित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। बच्चों, क्या आपको अपने परिवार के किसी सदस्य में भी स्नेहा जैसी ईमानदारी दिखाई दी है? आपने उनके किस व्यवहार से यह जाना? बच्चों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जब आपने किसी काम को करने में पूरी मेहनत की लेकिन आपको सफलता नहीं मिली? उदाहरण देकर बताएं। बच्चों, क्या कभी ऐसा हुआ है जब किसी कार्य में आपको असफलता मिली हो और आपने अपनी कमी को स्वीकार करके साहस का परिचय दिया हो? बच्चों, उन लोगों के नाम साझा करें जिन्होंने आपके कठिन समय में आपकी हिम्मत बढ़ाई हो या फिर सही सलाह देकर आपकी मदद की हो।